हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम हरिओम गुप्ता और आप देख रहे हैं HG All information. तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे और एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। जिन लोगों का हो गया वो कोई बात नहीं, जिनका नहीं हुआ फ्रेंड्स उनके लिए ये वीडियो है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो उन लोगों के लिए ज़्यादातर है जिनका अभी प्रिपरेशन में कुछ भी नहीं हुआ है। मतलब मान के चलिए कि उन्हें अभी कुछ तक कुछ भी नहीं आता है, एंट्रेंस एग्जाम का कोई भी आइडिया नहीं है, वह बहुत कम पढ़े हुए हैं, या वह लोगों का जो लोग एंट्रेंस एग्ज़ाम देने जाते हैं और उनका आधे से ज़्यादा क्वेश्चन समझ नहीं आता है, उनके लिए फ्रेंड्स ये एक तरीका है जिसे हम कह सकते हैं तुक्का लगाना या आपको समझ समझ के सही सही आंसर पे टिक करना। तो इसके लिए फ्रेंड्स दो तीन तरीके हैं, बट मैं एक तरीका जो उसमें सबसे अच्छा तरीका है मैं मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, जो कि कारगर है, जो आपको पास करने के लिए काफ़ी होगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को ध्यान से देखिए और अंत तक बने रहिएगा वीडियो के साथ। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए जानते हैं वह तरीका कौन सा है। तो फ्रेंड्स सबसे पहला जो तरीका है वह ये है कि अगर आपके क्वेश्चन में मान लीजिए 150 क्वेश्चन आते हैं, 150 क्वेश्चन है, आपको 40-40 क्वेश्चन करना है और हर तीनों सब्जेक्ट फिजिक्स केमिस्ट्री बायो की मैं बेसिकली बात कर रहा हूँ, अगर उसमें से आपके थर्टी थर्टी क्वेश्चन तीनों में से सही होते हैं तब इसे तरीका आपको यूज नहीं करना है, क्योंकि इसमें आपको माइनस मार्किंग का ध्यान रखते हुए आपको इसको यूज करना है। तो अगर आपको लगता है कि आपके फिजिक्स में भी तीस तीस क्वेश्चन आपके सही सही हुए हैं, बायो में भी तीस क्वेश्चन सही हुए हैं और केमिस्ट्री में भी क्वेश्चन तीस क्वेश्चन आपके करेक्ट हुए हैं, तो आपको यह तरीका यूज नहीं करना है। तो बट आपको वहीं पर छोड़ देना, क्योंकि पास होने के लिए उतना ही काफ़ी रहेगा, आपको माइनस मार्किंग से बचना है। लेकिन आपको लगता है कि आपके पचास में से केवल दस पंद्रह या बीस तक ही क्वेश्चन सही हुए हैं, बाकी इसके बाद गलत हैं दस क्वेश्चन, तो आप यह रिस्क उठा सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें क्या करना क्या होगा, आपको ट्रिक मारने से पहले आपके मान लीजिए बायोलॉजी में दस क्वेश्चन तक आप सही सही लगाते चले गए, आपको सब आता है, उसके बाद आपको बारहवां क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो आपको बारहवां क्वेश्चन छोड़ देना है, आपको आगे बढ़ जाना है, उसके बाद पढ़ना है। और सारे क्वेश्चन करने के बाद जब तक आप क्वेश्चन करते रहेंगे आपके सारे क्वेश्चन डोलते रहेंगे और उसी से इन क्वेश्चन का भी आंसर आपको पहले वाले का भी मिल सकता है कहीं पर। तो पहले ही आपको कहीं पे गलत टिक नहीं करना है। जब सारे क्वेश्चन हो जाए तो उसमें से आपका आपको जितने क्वेश्चन नहीं आ रहे थे दो तीन का आंसर तो ऑटोमेटिक मिल जाएगा आपको, दो तीन चार का क्वेश्चन, बाकी जिसका नहीं आता है तो उस पर फ्रेंड आपको बी या सी ऑप्शन को चूज करना होगा सोच समझ कर। सेम ऐसे ही फिजिक्स में भी करना है और सेम ऐसे ही केमिस्ट्री में और बायो में। तो मैंने बता दिया कि ऐसे ऐसे आपको ट्रिक का यूज करना है, बी और सी ऑप्शन चूज करना है। लेकिन पहले सभी क्वेश्चन को हल करने के बाद, मतलब दस बीस क्वेश्चन आपको आते हैं आपने कर दिया, उसके बाद आप सभी क्वेश्चन को पढ़ते गए पढ़ते गए, उसमें से जो क्वेश्चन नहीं आ रहे थे उनका ऑप्शन क्या पता बारह वाला का ऑप्शन मिल जाए आपको, जाकर पच्चीस से छब्बीस में आप हल करते समय आपको मिल जाए, क्वेश्चन में भी आंसर छुपे होते हैं। और एक बात का ध्यान रखना है फ्रेंड, जो कि क्वेश्चन आ रहे हैं इसमें ईजी क्वेश्चन है, बट वह सभी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा घुमाए हुए हैं। बहुत लोगों से बात हुई है जिसमें क्वेश्चन बहुत ज़्यादा घुमाए हुए हैं और एन सी ई आर टी से बेसिकली आ रहे हैं। तो आप लोग एन सी ई आर टी पे पूरा ध्यान दीजिए और फिजिक्स केमिस्ट्री के नोट्स को अपने पढ़ते रहिए। और क्वेश्चन घुमाए हुए हैं फ्रेंड्स, तो आपको थोड़ा ध्यान रखकर टिक का यूज करना होगा। तो बेसिकली अगर टिक कर भी रहे हैं तो फ्रेंड्स बी और सी ऑप्शन को ज़्यादा चूज कीजिएगा, लेकिन सभी क्वेश्चन को पढ़ने के बाद, मान लीजिए पचास क्वेश्चन है, चालीस करना, चालीस को करने के बाद मान लीजिए उसमें दस सही हो गए, बाकी आपको तीस करना, तीस में से आगे जब आप बढ़ेंगे तीस में से पाँच का आंसर तो ऑटोमेटिक क्वेश्चन में मिल जाएगा, तो आपको वापस आकर उस पर टिक कर देना, बाकी बी और सी ऑप्शन को आपको चूज करना है किसी एक को। तो फ्रेंड्स ये थी कुछ ट्रिक करने की जानकारियाँ। अगर आपको कुछ और पूछना है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी अगर आपका एडमिशन हुआ है या नहीं मुझे कमेंट में बताइएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।